नमस्कार, मैं हूं Manvender Rawat, स्वागत करता हूं आप सभी दर्शकों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों, आज मैं आपको जानकारी दूंगा कि किस लगन के जातक को पन्ना रत्न पहनना चाहिए या नहीं पहनना चाहिए, इस रत्न को पहनने से क्या आपको लाभ होंगे, क्योंकि बहुत सारे आ, हमारे पास कॉल्स आती हैं और वो उनको एक कंफ्यूजन रहती है कि हम पन्ना पहने या ना पहने, कैसे लाभ मिलेगा। दोस्तों, यह जो रत्न होता है बुध का है। बुध एक इंटेलिजेंट प्लेनेट है, इसमें कोई दो राय नहीं है। बुद्धि को एकाग्र करता है, थॉट प्रोसेस को मजबूत करता है। तो पन्ना रत्न पहनने से ये सब चीज़ें तो मजबूत होती हैं, परंतु विषय ये आता है कि किन लगन वालों को ये रत्न पहनना है और किन को अवॉइड करना है। पहन लेते हैं फिर उसका नुकसान होता है बाद में, तो कहते हैं कि पंडित जी ने पन्ना पहना दिया था पर मजा नहीं आया। अब दो राशि हैं, एक मिथुन और एक कन्या, तो कहीं का तो अच्छा रिजल्ट देगा बुध ग्रह, और हो सकता है कहीं दूसरी राशि छः आठ बारह में आ रही हो तो वहां पर नुकसान कर देगा, हो सकता है पीड़ित हो वो राशि। रत्न हमेशा उसको पहनाया जाता है जो ग्रह कमजोर हो या जो ग्रह स्थिति में ठीक हो, उसको मजबूत किया जा सकता है। जो ग्रह नीच हो या फिर छह आठ और बारहवें भाव के स्वामी हो तो ऐसी स्थिति में उस ग्रह के रत्न को नहीं पहनाना चाहिए, क्योंकि रोग ले रोग के स्वामी का रत्न पहनाएंगे तो कहीं ना कहीं रोग ही बढ़ेंगे शरीर में, रोग कम नहीं होंगे। आयु के स्वामी को मजबूत करेंगे और रोगेश भी है, यदि पीड़ित है तो मजबूत कर सकते हैं, अदरवाइज वो कहीं ना कहीं डैमेज करेगा आपको। बारहवां भाव खर्च का है, उसके स्वामी को मजबूत करेंगे तो खर्चे बढ़ जाएंगे। तो यहाँ पर हमें इस चीज़ को समझना होगा कि आखिर किन परिस्थितियों में पन्ना रत्न पहना जाए और इसको मजबूत करने से क्या लाभ मिलेगा। दोस्तों, बुध ग्रह उत्तर दिशा का स्वामी होता है और यह जो ग्रह है इसकी नेचर है बुद्धि, चतुराई, वाक शक्ति। ये त्वचा रोग को मजबूत करता है या त्वचा रोग को देता भी है। ये मित्र सुख को बढ़ाता है, विद्या सुख बढ़ाता है, शिल्प कला, व्यवसाय, लेखन, गणित, शिल्प कलाओं आदि का प्रतिनिधित्व करता है। इस रत्न को पहनने से ज्योतिष शास्त्र में निपुणता होती है, चिकित्सा विज्ञान में लाभ मिलता है, कानून, व्यापार, अध्यापन, संपादन, चित्रकला, आपकी चाची, मामा, मौसी, भांजा, भांजी आदि का जो सुख होता है वो जीवन में बढ़ता है। बुध को मजबूत करने के अलावा आप भगवान विष्णु जी की उपासना भी कर सकते हैं। तर्क वितर्क अच्छी करता है, प्रकाशन अच्छा करता है, अभिनय अच्छा करता है, वकालत के क्षेत्र में लेकर के जाता है। जन्म Kundli में चतुर्थ भाव का कारक होता है, पंचम भाव बुद्धि का होता है, इसलिए पंचम भाव का भी कारक होता है। यदि ये ग्रह जन्म पत्री में शुभ ग्रहों के साथ में बैठा हो, केंद्र त्रिकोण का स्वामी होकर के बैठा हो, पाप प्रभाव में ना हो, तो ऐसी स्थिति में बुध बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। केंद्र त्रिकोण का स्वामी होकर के ये पाप प्रभाव में आ गया तो आप ऐसी स्थिति में बुध को मजबूत कर सकते हैं। इस ग्रह के जो अधिदेवता हैं वो भगवान विष्णु हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि 12 की 12 लगनों में किन लगन वालों को ये रत्न पहनना चाहिए और इन सभी चीजों में आप लाभ उठा सकते हैं बुध रत्न को मजबूत करके, पन्ना पहन करके। ये मति को भ्रमित करता है जिनका बुध पीड़ित होता है, वाणी में दोष देता है, सिर में दर्द देता है, वायु से संबंधित विकार देता है, बुद्धि को मंद करता है, रक्त की कमी करता है, निम्न रक्तचाप करता है शरीर के अंदर। इसीलिए दोस्तों यहां पर आपको ये जान लेना अति आवश्यक होगा कि किन लोगों को अच्छा फल देगा। तो मैं मेष लगन वालों को रिकमेंड नहीं करूंगा बुध का रत्न पहनने के लिए, क्योंकि ये तीसरे भाव का और छठे भाव का स्वामी हो जाता है। दो भाव इसके पास आ गए, दोनों ही अच्छे नहीं हैं। ऐसी स्थिति में ये आपको नुकसान पहुंचा जाएगा अगर आप इस रत्न को पहनते हैं तो। इसीलिए लग्नेश मंगल का वैसे भी शत्रु है, तो यहाँ पर बुध की पूजा पाठ करी जाए, इसके मंत्र जाप किए जाएं, वो ठीक है, बट इस रत्न को अपने शरीर पर, अपनी उंगलियों पर, यानी कि बॉडी से टच नहीं करना चाहिए। वृष लगन के जो दर्शक रहेंगे उनके लिए मैं कह सकता हूं कि इस रत्न को पहना जा सकता है निश्चित रूप में। अगर आपको वाणी सुख में कमी है, परिवार सुख में कमी है, धन नहीं टिकता, वाणी विकार चल रहा है, हकलापन है, तुतलापन है, ऐसी स्थिति में धन को मजबूत करने के लिए आप इस रत्न को पहन सकते हैं। साथ में आपकी विद्या भी मजबूत होगी, आपका कंपटीशन भी क्रैक हो जाएगा, आप उच्च पद पर बैठ जाएंगे, संतान सुख बढ़ेगा, अचानक धन लाभ होगा, लॉटरी सट्टे इत्यादि कार्यों में शेयर मार्केट से आपको लाभ मिल जाएगा। इसलिए आप वृष लगन के दर्शकों इस रत्न को पहन सकते हैं।
अब बात करता हूं नेक्स्ट लगन राशि मिथुन। आपके लिए भी ये रत्न बहुत अच्छा है क्योंकि दो राशियां आती हैं, एक तो लगन के स्वामी हो गए पूरी Kundli के मालिक, और दूसरा सुख साधनों के स्वामी हो गए। ऐसी स्थिति में बुध केंद्र का स्वामी हो जाएगा। यदि ये त्रिकोण में बैठा है और अच्छी स्थिति में बैठा है तो आप इस रत्न को पहन करके बुध को मजबूत कर सकते हैं। पन्ना रत्न आपके लिए अत्यंत लाभप्रद रहेगा। कोई भी रत्न होता है उसको यदि श्रद्धा भावना के साथ पहना जाए तो वो अच्छा रिजल्ट अप, अपना निश्चित तौर पर देता है। इसलिए आप इसको मजबूत कर सकते हैं, पहन सकते हैं, आपको लाभ बिल्कुल मिलेगा और आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। सुख साधनों की भी कभी कमी नहीं रहेगी, ये आपको हमेशा सुख साधन देता रहेगा, आपके व्यक्तित्व, आपके लिंक, आपकी लाइजनिंग को मजबूत करेगा। यदि मैं कर्क लगन की बात करूं तो यहाँ पर आपके लिए मैं रिकमेंड नहीं करूंगा इसको पहनना, आपको बचना चाहिए इस रत्न को पहनने से। विशेष परिस्थितियां होती हैं, Kundli एक बार चेक करवा लें, उसके बाद ही धारण करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब बात करता हूं सिंह लगन की। आपके लिए लाभ के लिए, व्यापार के लिए, धन के लिए, परिवार पारिवारिक सुख के लिए, वाणी विकार के लिए, मति भ्रम यदि रहता है, आपका याददाश्त कमज़ोर रहती है, आपका प्राइमरी एजुकेशन अच्छी नहीं चल रही है बारहवीं तक की, तो ऐसी सब स्थिति में व्यापार को मजबूत करने के लिए, बड़े भाई बहनों का सपोर्ट लेने के लिए आप यहाँ पर पन्ना रत्न धारण कर सकते हैं, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। पर ये सभी कंडीशंस तो हैं ही, इन लगनों में पहना जा सकता है, पर साथ साथ में एक बार ज़रूर एक विद्वान एस्ट्रोलॉजर से थोड़ा गाइडेंस ज़रूर ले लें कि इसे पहनूं या नहीं पहनूं। कहीं हो सकता है ये इन दो जगहों का स्वामी तो हो गया, लाभ भी देना चाहता है, धन भी देना चाहता है, परंतु हो नीच गया, तो ऐसी स्थिति में फिर रत्न को नहीं मजबूत करना चाहिए, नहीं तो और नुकसान हो जाएगा, यानी कि ग्रह को। कन्या लगन की बात करूंगा, आपकी सरकारी नौकरी और आपके लगन शरीर के स्वामी बनते हैं, मान सम्मान को बढ़ाएंगे, कर्म को मजबूत करेंगे, यहाँ पर कैरियर में उछाल आएगा, आपका इन लॉज की साइड से आपको सपोर्ट मिलेगा, ये सभी चीज़ें आपकी मजबूत होंगी। प्रमोशन, ट्रांसफ़र होना, इन सभी चीज़ों में कहीं ना कहीं प्रोग्रेस बनती है। इसलिए कन्या लगन वालों को भी बुध का रत्न जो पन्ना होता है वो पहना जा सकता है। अब बात करता हूँ आपसे तुला लगन की। तुला लगन के, के स्वामी शुक्र होते हैं और बुध के साथ मित्रता है इनकी। ऐसी स्थिति में भाग्य मजबूत करने के लिए यदि जॉब बार बार छूट जाती है, जॉब लग नहीं पाती, काम बहुत नज़दीक जाकर के बिगड़ते हैं, पिता के साथ संबंध ठीक नहीं रहते, ऐसी सब स्थितियों में विदेशों से लाभ लेना चाहते हैं तो बुध को मजबूत कर सकते हैं, पन्ना पहन सकते हैं, परंतु साथ में थोड़े खर्चे ज़रूर बढ़ेंगे। ये एक ज़रूर यहाँ पर ड्रॉबैक रहेगा, परंतु भाग्य भरपूर आपका सपोर्ट करेगा, ये एक प्लस पॉइंट है आपके लिए। बात करना चाहूँगा वृश्चिक लगन की। आपको इस रत्न को नहीं पहनना चाहिए। यदि आपको स्वास्थ्य की हानि चल रही है बहुत ज़्यादा तो आप इस रत्न को पहनने से अवॉइड करें, क्योंकि रोगेश हैं, और बुध अष्टमेश हो जाते हैं, वृश्चिक लगन के स्वामी मंगल के शत्रु भी हैं, ऐसी स्थिति में नुकसान होगा। यदि ये केंद्र में बैठे हैं, क्योंकि लाभेश भी हैं तो लाभ भी इनको देना है, तो ऐसी स्थिति में लाभ प्राप्त करने के लिए ले सकते हैं, परंतु साथ ही साथ में स्वास्थ्य भी यहाँ पर गड़बड़ हो सकता है, इस बात का भी ध्यान रखना पड़ेगा। इसलिए Kundli एक बार चेक कराएं, उसके बाद धारण करें। बात करना चाहता हूँ धनु लगन की। धनु लगन वाले इसको पहन सकते हैं यदि विवाह में विलंब हो रहा है, विवाह नहीं हो पा रहा है, वैवाहिक मतभेद चल रहे हैं, प्रेम संबंध टूट रहे हैं, पार्टनर से धोखा मिल रहा है, जॉब में स्थिरता नहीं है, ट्रांसफ़र बार बार होते रहते हैं, तो स्थिरता के लिए, कंसंट्रेशन के लिए, मन की मजबूती के लिए, बुद्धि की मजबूती के लिए आप यहाँ पर एक पन्ना रत्न निश्चित तौर पर धारण कर सकते हैं। आपके लिए अच्छा रहेगा, लाभप्रद रहेगा। दोस्तों नेक्स्ट अब मैं आपसे बात करना चाहता हूँ मकर लगन की। मकर लगन के दर्शकों को यहाँ पर अवॉइड ही करना चाहिए, क्योंकि ये रोगेश हो जाते हैं और भाग्येश हो जाते हैं। तो ऐसी स्थिति में इनका रत्न पहनना एक प्रकार से आपके लिए कहीं ना कहीं रोग तो बढ़ा देगा, परंतु भाग्य भी मजबूत करेगा। अगर ये स्वयं राशि के होकर के आपके भाग्य स्थान में बैठे हैं तो पहन सकते हैं, केंद्र में बैठे हैं, लगन में बैठे हैं या तुला राशि में, मित्र की राशि में बैठे हैं तो भी आप इस रत्न को पहन सकते हैं। अब बात करता हूँ नेक्स्ट राशि जो कि कुंभ लगन रहेगी। कुंभ लगन के दर्शकों के लिए बिल्कुल पहना जा सकता है यदि कंसंट्रेशन डिस्टर्ब रहती है, पेट से संबंधित विकार रहते हैं, त्वचा रोग आपको लगे रहते हैं, बुध आपका अस्त है या नीच का है, तो ऐसी स्थिति में आ, नीच की स्थिति में तो ना पहने, पर यदि अस्त है तो ज़रूर पहन सकते हैं। कंसंट्रेशन बढ़ेगी, कंपटीशन भी क्रैक हो सकता है, लाभ भी आपको यहाँ पर प्राप्त हो जाएगा। दोस्तों बात करता हूँ मीन लगन की। मीन लगन के जो दर्शक रहेंगे उनके लिए ये यहाँ पर राजयोग बनाएगा, और क्योंकि केंद्र का स्वामी है, यदि मिथुन या कन्या राशि में ही आपका बुध बैठा हो तो आप बिल्कुल पहनिए इस रत्न को। पहनने से सुख साधन भी बढ़ेंगे, वैवाहिक सुख भी बढ़ेगा, काम भी बनेंगे और व्यापार में भी आपको लाभ मिलेगा, नौकरी में एक स्थिरता आएगी। ये है यहाँ पर पन्ना रत्न बारह लग्नों के अंदर प्रभाव। आप पहन करके अपने ग्रह को मजबूत कर सकते हैं। इसके अलावा क्वालिटी तो मैटर करती ही है कि आप कैसा रत्न पहन रहे हैं, कैसा पैसा डाल रहे हैं, किस अनुसार उसको खरीद रहे हैं, कैसे विधि विधान से पहन रहे हैं, ये सब चीज़ें बहुत मैटर करती है। दोस्तों यदि आप Kundli बनवाना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं, पूजा पाठ कराना चाहते हैं या प्राण प्रतिष्ठित रत्न खरीदना चाहते हैं तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। एक बार पुनः आगामी कार्यक्रम में आपके समक्ष उपस्थित हूँगा। नमस्कार, धन्यवाद।
दर्शकों, अगर आप अपनी Kundli दिखाना चाहते हैं तो एक Kundli इक्कीस सौ रुपये व घर का नक्शा बनवाना या Vastu विजिट या पूजा पाठ करवाना चाहते हैं तो आप हमें निम्न पते पर संपर्क कर सकते हैं। हमारा Delhi का पता है Maharsihi Parashar Jyotish Vidhyalay, C nine Mahindra Park, Pankha Road, near Janakpuri C one bus stand, New Delhi fifty nine. Phone number zero double one two five six three eight one five seven.